चलिए finally हम पहुंच चुके एक ऐसे मुकाम पर जहां पर अब हम practical keyword को research करेंगे और आज के इस वीडियो के अंदर जो world का सबसे best search engine है यानि की Google के उपर किस तरह से आप जो है best keywords को find out कर सकते हैं क्या techniques होनी चाहिए तो ये practical आज के इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ तो अगर आप भी हमारे साथ में कोर्स में बने हुए है तो चलिए आज हम देखने वाले कि किस तरह से practically Google search engine का इस्तेमाल करके आप keywords को find out कर सकते हैं और क्या-क्या techniques आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो चलिए जानने के लिए वीडियो को अंदर तक जिरू दिखेगा practical सीखने के वीडियो को अंदर तक जिरूर दिखेगा इस मेरणामे मंजी सिंग और आप देखने हैं आपका अपना चैनल डिजिटल मंजीद और आगे बढ़ने से पहले बता दू कि अगर आपको जो है इस तरह के कोर्स पसंद है या इस तरह का content पसंद है जिसमें आप डिजिटल मार इस पूरे चानल के उपर में पब्लिश करते रहते हैं तो चलिए भी बिना टाइम वेस्ट किये सीधा लेके चलता हूं computer screen पे और प्राक्टिकल दिखाता हूं कि कैसे Google का इस्तिमाल करके keyword को find out किया जाता है and definitely आने वाले वीडियो के अंदर हम paid tools का भी इस्तिमाल करके या free tools का भी इस्तिमाल करके keyword को कैसे research करा जाता है वो मैं आपको बताने वाला हूं हम आ चुके हैं यहां पर computer screen पे अभी मैं आपको बता दू कि यहां पर keyword कैसे research करने है by using Google आज के इस वीडियो के लिए हम सरफ Google का इस्तिमाल करेंगे तो मैं यहां पर लेता हूं Google राइट Google open करने के बाद Google.com पे आने के बाद में बेकास मुझे बहुत सारी research करनी है different different tools का इस्तिमाल भी करेंगे next वीडियो के अंदर में आज से हम practical start कर रहे हैं तो it is important for you guys to understand the techniques क्योंकि techniques नहीं समझोगे तो definitely बहुत सारे keywords होंगे जो आप miss कर सकते हो तो चलिए भी यहां पर Google की help कैसे ले सकते हैं क्योंकि Google जो है एक बहुत बड़ा search engine है तो यहां से आपको best keywords जो है वो देखने को मिल सकते हैं तो चलिए इसका free tool का ही इस्तिमाल करते हैं जो कि एक बहुत बड़ा search engine भी है तो लगसे मैं यहां पर लेता हूँ मेरा जो word है that is security services in जोदपूर security services in जोदपूर मैंने यहां पर search करा तो यहां पर मेरा एक keyword तुम मैंने क्या करा खुद ही लिख दिया यहां पर लेकिन क्या इतना ही यह तो मेरे सूचना है कि मैं क्या search करना चाहता हूँ तो basically मैंने एक keyword लिख दिया अब इसके अलाबा अगर हम देखें तो यह Google कैसे हमें help करता है see the scroll down करो नीचे side पे तो आपको related searches के अंदर जिसको हम LSI keywords भी बोलते हैं तो you can see यहां पर security guard jobs in जोदपूर तो night security guard jobs in जोदपूर salary तो night security guard jobs in जोदपूर 8R security guard jobs near me ATM security guard jobs हो गया then उसके बाद में IIT जोदपूर security guard हो गया then Sys security जोदपूर contact number हो गया तो यह कुछ आपके keywords हैं जो आपके relevant आपको लग रहे हैं तो वो आप यहां पर use कर सकते हैं because यहां पर जो Sys लिखा है IIT लिखा है और MSF लिखा हुआ है तो यह आपके क्या है यह specifically आपके navigational keywords हैं तो हमें navigational अभी इस्तेमाल नहीं करने तो हम यहां पर कर सकते हैं like security guard jobs in जोदपूर तो night security guard jobs in जोदपूर night security guard jobs in जोदपूर यह तरीका हो सकता है एक आपका तो हम क्या करते हैं सबसे पहले हम एक excel sheet ready करेंगे तो अभी मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे तो मैं यहां पर लिख देता हूं keyword और इसको open कर लेते हैं तो यहां पर हमने क्या करना है keywords लिखने start करने तो सबसे पहला keyword हमने क्या करा security guard वला आ गया दूसरा हमने यहां पर क्या कर रहा है security guard jobs in जोदपूर तो हम यहां पर कर देते हैं security security guard jobs in जोदपूर तो यह भी हमारा keyword हो गया तो इसको और बड़ा गल देते हैं तो और इसके बाद में हमें क्या चाहिए night security guard तो ठीक है हम यहां पर जो है इसी को मैं basically copy करके paste कर देता हूं और उसके starting में हम बात कर लेते है night security guard because there are certain लोग जो है वो सरफ night में उनको day time में को security guard की requirement नहीं तो यह हम कर सकते हैं तो यह अलड़ी हमने cover कर दिया eight hours यानि कि कुछ हम चाहते कि अगर eight hours के लिए कोई अगर कर सके या तो हम इसको भी consider कर सकते हैं बट इसको अभी के लिए मैं यहां पे छोड़ रहा हूं इसमें मुझे नहीं लगता कि ज्यादा जो है कोई सर्च करते होंगे तो यहां पे एटियम security guard jobs in जोदपूर एटियम जो है और एटियम का वैसे आप use करना चाहें तो कर सकते हैं बट आज की डेट के अगर बात करें तो आम शोर आपको पता होगा कि एटियम के उपर में आ यहां पर क्या सर्च कर सकते हैं तो अब इस से दूसरा तरीका हम यह किया करते हैं अब देखो मुझे हमिखता हूं झाया इस में से धीर धीर ribs थोड़े से हटाते चलता हूं, तो क्या-क्या, मुझे basically keyword जाने, तो you can see, यहाँ पर जो है, सारी cities लिखी गए, मैं और पीछे आता हूं, so that I can see, तो यहाँ पर, you can see, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं आ रहा है, जो मैं use कर सकता हूं, लेकिन अगर आप चाहें, एक और technique होती है, यहाँ पर keyword को research करने के लिए, I don't know कि इसमें लिए आएगा की नहीं आएगा, तो basically, आप अगर इन दोनो words के बीच में, security and services के बीच में, अगर कोई words हैं, क्या, उनको कोई search करता है, कि मुझे नहीं पता भी है कि नहीं है, तो what I'll do is, मैं यहाँ पर इसमें जो है, एक backspace खतम करूंगा, and उसके बाद मैं यहाँ पर space देके, एक underscore डालके, फिर space देता हूं, तो you can see, यहाँ पर कोई भी changes नहीं हुए, अब कोई भी changes नहीं हुए, तो which means, इसके बीच में, कोई भी SS word नहीं है, जो लोग search करते होंगे, अब आप बोलोगे, sir, इसको prove करो, तो चलिए इसको prove करने के लिए, हम क्या करते हैं, एक और काम कर लेते हैं, say for example, मैं यहाँ पर कर देता हूं, networking courses, right, example के लिए, networking courses, अब यह मने एक different keyword लिया, अब इसके बीच का कोई मुझे नहीं पता को करता है कि नहीं करता, so what I'll do is, मैं यहाँ पर space कदम करके underscore डालके करता हूं, तो you can see, इसके बीच में आपके यह word का इस्तेमाल किया जाता है, सर्च करने के लिए, networking training courses, networking related courses, networking free certificate courses, and networking and security courses, networking cloud courses, so you can see, अगर आपको किसी दो word के बीच के, अगर कोई ऐसे की words हैं, जो आप नहीं पता है, आपको कोई सर्च किये जाते की नहीं किये जाते, तो आप यहाँ पे इस technique का इस्तेमाल कर सकते हो, which is the best option, तो इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो, बाकी अगर इसके बाद की अगर बात करें, तो you can see, आप अपने competitor से भी check कर सकते हो, तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे वापस लिग देते हैं, security services, services in Jodhpur, वापस सर्च करते हैं, और यहाँ पर आपके जो competitors हैं, उनके बारे में आप लेग सकते हैं, लोग कि you can see, top security services in Jodhpur, तो यह भी जो है, आपकी एक keyword हो सकता है, तो हम यहाँ पे वो use कर लेते हैं, top security services in Jodhpur, तो यह keyword हो गया, और आपका क्या हो गया यहाँ पे, the top security services for guard in Jodhpur, तो यह भी आप यूज़ करना चाहते हैं, इससे भी search किया जाता है, फिर security services in Jodhpur, अरड़ी हमने cover कर लिया है, top 10 से यह भी छोड़ दो अभी, और नीचे यहाँ पे आप देशते हैं, यहाँ पर यह तो navigational पे चला गया, तो इससरे से हम कुछ यहाँ से भी keyword ले सकते हैं, अभी मैंने किसी भी tool का इस्तेमाल नहीं करा, सिरफ एक Google का इस्तेमाल करके, मैंने यह देखा कि लोग क्या-क्या search कर सकते हैं, और मेरा जो keyword है, उससे related क्या-क्या keywords मुझे मिल सकते हैं, जब तक आप practice नहीं करोगे, वह तब तक आप चीजों को अच्छे से keywords को research नहीं कर पाओगे, और किसी भी एक page के लिए बहुत ज़्यादा keywords भी नहीं use कर सकते, तो आपको बहुत सारी exercise करनी पड़ते हैं उसके बाद में जो refined keywords होते हैं, वह आपको find out करके top पे ला सकते हो, तो you can see हमें यहां पे एक, दो, तीन, चार, पांच keywords जो है, वह basically सिरफ Google पे search करने पे मिल गए, अब इन keywords के साथ में हम कुछ tools का भी इस्तेमाल करेंगे, और वहां से भी हम keywords को find out करने की कोशिस करेंगे, So guys, I hope कि आपको Google का इस्तेमाल करके, किस तरह से आप keywords निकाल सकते हैं, और कितनी तरीके के keywords निकाल सकते हैं, वह आपको यहां पर समझ में आया होगा, बाकि depend करता आप कौन सा keyword इस्तेमाल करते हो, मैंने यहां पे, because बहुत ही detail में नहीं, आपको बहुत detail में explain करना था, आपको confuse नहीं करना था, इस वज़े से मैंने यहां पे security service का इस्तेमाल करा, आप बहुत सारे different different तरीके के इस्तेमाल कर सकते हैं, example के लिए say for example हम यहां पे करते हैं, cleaning services in Jodhpur कर लेते हैं, यह हमने cleaning services in Jodhpur करा, तो यहां पे बहुत सारे आपको different cleaning को आप home word भी हो सकता है, bathroom का word भी इस्तेमाल कर सकते हो, deep cleaning हो सकता है, तो इसको तो हम छोड़ देंगे कि वह उसमें आपका जो है navigational हो गया, then home की हो गई, तो यह आपके different best cleaning services हो गई, तो इस तरह के जो है आप keywords का different different तरीके से find out कर सकते हो, with just Google के search engine का इस्तेमाल करके, so I hope कि आपको Google के search engine को इस्तेमाल करके किस तरह से आप keywords को find out कर सकते हैं, यह आपको idea लगया होगा, अब इसके बाद में हम कुछ tools का इस्तेमाल करेंगे, और उसके बाद में जो है, वहाँ से कैसे keywords हमें मिलते हैं, वो भी हम आने वाले वीडियो के अंदर cover up करेंगे, अगर आपको यह SEO course है पूरा पसंद आ रहा है तो like करें, share करें, और अगर आप SEO expert बनना चाते हैं beginner से, बिलकुल advanced level तक, expert level तक आप बने रहे हैं हमारे चैनल के साथ में, चैनल को subscribe कर दे, bell का icon दवादे ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, फिर मिलता हूं एक और नहीं वीडियो के साथ, till then stay safe, goodbye.